क्या आपको पता है कि इडियेट का मतलब क्या होता है इडियेट वर्ड की शुरुवात असल में हुई कहां से थी हम जो इडियेट का मतलब जानते हैं क्या वो सही है इसके अलावा क्या आपको पता है कि मैक्जिमम पैंसिल का कलर यलो क्यों होता है या जब आपको कोई गुद्गुदी करता है या आप किसी को गुद्गुदी करते हैं उस situation को क्या कहते हैं उसमें actually होता क्या है ऐसे ही बहुत सारे मनुरंजक facts इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं तो वीडियो को शुरू से आखरी तक देखते रहिए वीडियो पसंद आने पर लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर करें पूरे धरती पर आज जितने लॉइंस बचे हैं उनसे जादा, इवन उनसे कई जादा लॉइंस की स्टेची उस हमारे शहरों में लगे हुए हैं और ये विचार करने वाला फैक्ट है जब वर्ड वार वन चल रहा था उस समय कैनेडा की एक बकरी हीरो के रूप में पहचानी गई एक्चुली जब बं ब्लास्ट होने वाला था उससे ठीक पहले उस बकरी ने तीन सैनिकों को अपने सिर से मार कर एक खाई में धक्का दे दिया जिससे उन सैनिकों की जान बज गई और बकरी को लोग हीरो मानने लगे अगर आपकी एज 19 साल और 4 दिन है इसका मतलब आप 10 मिलियन मिनिट से इस दुनिया पर मौजूद है यानि आपकी एज मिन्टों में 10 मिलियन मिनिट से इतने मिनिट से आप इस धर्ती पर एक्जिस्ट कर रहे हैं एफ्रिका के एक डिप्लोमेट एल यासुके जब पहली बार अपनी जापान के दोरे पर गए उससे पहले कोई भी एफ्रिकन कभी जापान नहीं गया था और ना ही जापनीज ने कभी आफ्रिकन्स को देखा था तो यासुके जब जापान पहुचे तो पहले लोग बहुत शॉप्ड हुए वे इस बात से परिशान दे कि कोई व्यक्ति क्या सच में इतना काला हो सकता है इतना ही नहीं जापान से बहुत बड़े-बड़े राजा आने लगे और उन लोगों ने यासुके को नहलाया और उनकी स्कीन साफ करने की कोशिश की उन्हें ये लग रहा था कि ये यासुके अपनी स्कीन पर काले रंग से पुताई करके आया है लेकिन जब बाद में उन्हें पता चला कि ये कलर एक्चुल है तब भी वे बहुत सर्प्राइजड थे हलाकि बाद में वे सारे लोग यासुके के फ्रेंड बन गए फायर फ्लाइस तो आपने देखी ही होंगे यानि जुगनू लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि फायर फ्लाइस को आधुनिक इलेक्ट्रिक बल्फ से ज्यादा स्किल्ड लाइट प्रोड्यूसर माना जाता है क्योंकि जुगनूओं के अंदर जो लाइट होता है वो उनका खुद का होता है वे किसी और सोर्सेसे उस लाइट को नहीं लेते हैं सोर्सेस अव लाइट की जब लिल्स्ट बनाई जाती है उसमें फायर फ्लाइस का दाम भी होता है मिशिगन स्टेट दुनिया का पहला ऐसा स्टेट है जहां की हाइवेस पर और सडकों पर यलो कलर की स्ट्रिफ बनाई गई एक डिवाइडर की तरह जिनका मतलब अगर एक सिंगल यलो पट्टी है और पूरी सॉलिड है इसका मतलब आप दूसरी गाडियों को ओटेक कर सकत हैं लेकिन साउधानी से अगर एक सॉलिड यलो लाइन है और दूसरी उसके साथ में लगी हुई ब्रोकन यलो लाइन है इसका मतलब अगर आप ब्रोकन लाइन की तरफ ड्राइब कर रहे हैं तो आप ओटेक कर सकते हैं लेकिन अगर आप सॉलिड लाइन की तरफ ड्राइब कर रहे हैं तो आप overtake नहीं कर सकते Did you know जब भी हम public toilet का इस्तमाल करते हैं तब 42% male और 25% females आपने hand wash नहीं करती कई लोगों का यह मानना होता है कि public toilet में मौजूद wash basin बहुत गंदा होता है जिससे हाथ दोने पर हाथ जादा गंदे हो जाते हैं अगर आप भी night life के शोकीन है तो यह fact आपके लिए perfect है क्या आपको पता है जब से electric bulk बने हैं तब से हर व्यक्ति अपने जीवन में और सतन तीन घंटे लेट सोता है यानि इन lights की वज़े से हमें रात में भी दिन का अनुभा होता है और हम अपने कई कामों को कर लेना चाहते हैं या हमारा mind भी हमें इस बात की signal नहीं देता कि रात हो चुकी है और आपको सो जाना चाहिए अगर आप एक महिला है या लड़की है तो आपके जीवन में आपके husband और आपके boyfriend का बहुत बड़ा impact पड़ता है जब भी आप tension में होती हैं जब भी आप किसी चीज़ से परिशान होती है ऐसे समय में जब भी आपके पती या आपके boyfriend आपके नस्दिक आते हैं तो आपका mind उनकी गंद महसूस करके और बहुत relax फिल करता है यानि वो अपनी help आपके लिए करें इससे पहले ही उनकी गंद ही आपको उस tension से आधा मुक्त कर देती हैं बहुत सारे लोग अपने daily जीवन में idiot शब्दों का इस्तमाल बहुत करते हैं कई लोगों को तकिया कलाम बन गया है बार बार छोटी छोटी बात पर लोगों को idiot कहना आप भी बोलते ही होंगे लेकिन क्या आपको पता है idiot word actually आया कहां से और इसका मतलब होता क्या है पहले मैं आपको ये बता दू कि idiot का मतलब वो नहीं होता जो हम जानते हैं idiot word originally Greek का एक शब्द है और Greek के लोग idiot का इस्तमाल उन लोगों के लिए करते थे जो politician नहीं है और बात में इसका फ्रचाद दुनिया में हुआ और इसका इस्तमाल आम लोग भी करने लगे Eiffel Tower को लेकर पूरे दुनिया के लोगों में कई तरह की curiosity भी है लेकिन कई लोग जानना चाहते है कि इसकी length कितनी है और वहाँ तक जाने के लिए क्या व्योस्ताएं है तो मैं आपको बता दू Eiffel Tower के अंदर यानि bottom to top आपको चड़ने के लिए 1665 स्टेप्स चड़ने के बाद आप टॉप पर पहुँच पाएंगे जब भी आपको कुछ गुदगुदी करता है या आप किसी को गुदगुदी करते हैं और उस समय जिस व्यक्ति को गुदगुदी की जा रही है उस व्यक्ति की उस condition को panic condition कहेंगे वो व्यक्ति गुदगुदी होने पर हस्ता जरूर है लेकिन actually उसका mind गुदगुदी के उन signals को pain के रूप में ले रहा है छोटे बच्चों को गुदगुदी करने से पहले इस चीज़ का ध्यान रखें गुदगुदी बहुत ज़्यादा painful हो सकती है आपने notice किया होगा कि दुकानों पर मिलने वाली सबसे ज़्यादा pencils का color yellow होता है इवन शुरुआती pencils तो yellow ही होती थी इसका कारण चाइना से जुड़ा हुआ है एक चुली चाइना में graphite के बहुत ज़्यादा भंडार है तो maximum pencils चाइना में बनाई जाती थी और चाइना में yellow color को राजशी color माना जाता है यानि रजवाडों के थाट बाट से जोड़ा जाता है तो अकसर वो लोग pencil का color yellow कर देते थे और उनकी pencils बहुत sell भी होती थी जब Americans pencil बनाते थे तो वो लोग भी जान बूच कर चाइना की copy करते थे और pencil को yellow color दे देते थे इसके अलावा कोई भी टेकनिकल कारण नहीं है कि pencil yellow क्यों होती है अगर आप भी weight lose करना चाहते हैं तो आपको dieting करने की कोई जरूरत नहीं है इवन आपको nourishment वाला खाना खाने की जरूरत है इसके अलावा आपको morning breakfast करना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है आप दुनिया की चाहे कोई भी activity क्यों न कर रहे हो लेकिन उन activities को करते समय आपके mind में मौझूद हर चीज active नहीं होती है यानि particular activities को लेकर जो भी responsible चीज़े हैं आपके mind के अंदर सिर्फ वही active होती है लेकिन listening music एक मात्र ऐसी activity है दुनिया में जब भी आप music सुनते हैं तब आपके mind में मौझूद हर एक cells हर एक wave active हो जाती है यानि mind की exercise कराने के लिए आपको music सुनना बहुत जरूरी है आखरी fact इतना अच्छा है कि आपको मज़ा आ जाएगा आप कहेंगे वाव क्या facts है देखिए एक कटा हुआ गाजर आपकी आँख की तरह दिखाई देता है यानि carrot की एक slice आपकी आँख की तरह structure रखती है और ये carrot slices जब भी आप खाते हैं तो ये आपकी आँखों के अंदर blood circulation को increase करती है जिससे आपकी आँखे अच्छी रहती हैं जब आप एक tomato को काटते हैं तो उसके अंदर 4 blocks होते हैं पूरा red होता है और उसका shape भी आपके heart की तरह होता है और जब भी आप tomato खाते हैं तो इस tomato में like open नाम की एक चीज होती है जो आपके heart से अशुद्दियां हटाने का काम करती है और आपका heart proper function करता है इसके अलावा एक afroat आपके mind की तरह दिखाई देता है और जब आप afroat खाते हैं तो ये आपके mind की working potential को बढ़ाने के लिए 3 dozen से ज़्यादा neurotransmitter generate करता है इसके बाद आपने matter देखी होगी वो आपकी kidneys की तरह दिखाई देती है और जब भी आप matter का इस्तमाल करते हैं तो ये आपकी kidneys को proper work कराने के लिए responsible होती है मतलब matter खाना आपकी kidney के लिए बहुत फाइदे मंद है ये कुछ ऐसी vegetables थी जो आपके body organs की तरह दिखाई तो देती है लेकिन जिन organs की तरह ये दिखाई देती है उन्ही के लिए काम करती है तो ये थी आज की हमारी वीडियो अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे like करिए share करिए और channel को subscribe करिए और अगर आपके कोई सुझाओ है तो आप नीचे comment box में अपने सुझाओ जरूर दीजिएगा यदि आपको इन में से कोई एक fact बहुत अच्छा लगा हो तो उसका नाम आप comment box में जरूर डालिए यदि आपको इन में से कोई एक fact बहुत अच्छा लगा हो तो उसका नाम आप कॉमेंट बाक्स में जरूर डालिए